जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग फिट फाइन एंड हैप्पी होंगे। तो आज है संडे और अभी बज रहे हैं शाम के पाँच। तो मैं और चीकू अभी थोड़ी देर पहले ही सोकर उठे हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ चीकू के लिए उसका दूध और टाइटल देखकर, थंबनेल देखकर आपको समझ में आ ही गया होगा कि आज की वीडियो किस टॉपिक पे है। तो आज की वीडियो है कि मैं संडे को क्या कुछ प्रिपरेशंस करती हूँ जिससे कि मेरा आने वाला वीक बहुत ही स्मूथ जाता है, मुझे इतना कोई काम का बर्डन नहीं होता, इजीली सारी चीज़ें हो जाती हैं। और इसमें मैक्सिमम जो टिप्स हैं वो किचन टिप्स ही हैं। तो यहाँ पे मैंने चीकू के लिए दूध बना दिया है और चीकू का दे दिया है बिस्कुट, क्योंकि चीकू ने पहले ही बोला कि मैं बिस्कुट ही लूँगा, बता दिया है ना आपको। मैंने कहा चलो ठीक है, बता दिया है, मैं बिस्किट दे देती हूँ। और अब मैं बना रही हूँ अपने लिए कॉफ़ी। तो लास्ट पंद्रह दिनों से मुझे इतना शौक़ चढ़ा है या इतना मेरा मन करता है, क्रेविंग होती है कि मुझे कॉफ़ी ही पीनी है। और कॉफ़ी भी यूँ नहीं कि दूध उबाला और पी ली कॉफ़ी, नहीं, मेरे को बीटेड कॉफ़ी ही पीनी है, उसको बीट करके अच्छे से तब। और मैं पाउच वाली कॉफ़ी यूज़ कर रही हूँ क्यों? क्योंकि मौसम ऐसा है कि थोड़ी सी भी सीलन अगर कॉफ़ी में लग जाती है तो तुरंत वो जम जाती है। तो ऐसे मौसम में आप लोग भी अगर कॉफ़ी यूज़ कर रहे हो तो पाउच वाली यूज़ कीजिए। और यहाँ पे मैंने कॉफ़ी को बीट कर लिया है बीटर से और बहुत ही अच्छी जो है कॉफ़ी बीट हुई है। इतनी ही देर में जो है बाहर मौसम इतना ख़राब हो गया है एक ही दम से कि मुझे तुरंत कपड़े उतारने पड़े। और ये कपड़े मैं सुबह से चौथी बार सुखा रही थी और चौथी बार ही उतार रही थी क्योंकि तुरंत मौसम जो है ख़राब हो रहा है, तुरंत अच्छा हो जा रहा है। तो कॉफ़ी बन के रेडी हो चुकी है और ये इतनी टेस्टी है, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा इसको। तो मैं यहाँ पे बैठ के मैंने सोचा कि बालकनी में बैठ के कॉफ़ी पीते हैं। तो यहाँ पे इतना अच्छा मौसम हो रहा था, यहाँ बैठ के मैंने अपनी कॉफ़ी को एंजॉय किया है क्योंकि ना तो हल्की हल्की फुहारें थी, कभी बंद हो रही थी। तो कॉफ़ी ख़त्म करने के बाद मैं आ गई हूँ आपको अपनी सेकंड टिप बताने कि आपको जो लहसुन है या अदरक है जो यूज़ करते हैं वो अपना संडे को छील के रखो, क्योंकि आपको पता है कि लहसुन सुबह सुबह छीलना मेरे लिए तो बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। तो मैं अपने हफ्ते भर का लहसुन छील कर एयर टाइट कंटेनर में डाल के उसको फ्रिज में स्टोर कर लूँगी। अगर आप अदरक यूज़ कर रहे हो तो अदरक को काट के रखिए एयर टाइट कंटेनर में, पीस के यूज़ करते हो तो उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के और अदरक लहसुन को एक साथ पीस के तब एयर टाइट कंटेनर में यूज़ कर सकते हैं उसको। तो ये देखिए मेरा लहसुन छिल के रेडी हो चुका है और साथ के साथ मैंने अपनी पालक को भी साफ़ कर लिया है। वीडियो में आपको पत्ते थोड़े पता नहीं क्यों पीले दिख रहे हैं, पर रियल में ऐसा था नहीं, पता नहीं क्यों कैसी लाइटिंग की वजह से ऐसा हो रहा था। तो मैंने अपने जो पालक है उसको दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है, पतीली में डाल लिया, उसको मैं उबाल के रख दूँगी, उबाल के और पीस के। अभी ज़्यादा लग रही होगी, एक भाप में ये बिल्कुल नीचे चली जाएगी। यहाँ मैंने कुछ प्रिपरेशन की है चटनी के लिए, मूंगफली और चने, रोस्टेड चने हैं, उनके छिलके हटा लिए हैं। और यहाँ पे लिया है नारियल, पका नारियल है ये, इसको पानी में मैंने उबाल लिया है। कच्चे नारियल की चटनी बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है, इसलिए मैं पके नारियल की बनाती हूँ और ये दस दिन आराम से चल जाती है।
और सुबह जैसे नारियल की चटनी बनाना, सुबह थोड़ा नाश्ता बनाना ईजी हो जाता है। तो जैसे मैं चटनी बना रही थी तो इतने में मेरे नीचे वाले अंकल से मैंने सब्जियाँ मंगाई थी, वो अपनी लेने गए थे तो वो ले आए थे। सब्जियाँ तो मैंने काफ़ी मंगाई थी, बट वो लाए कम है, बट चलो ठीक है, जो ले आए वो ठीक है। अगर पवन घर पे होते तो मैं और वो जाते और मैं अपने वीक की सब्जियाँ ले आती, पर ठीक है, वो लौकी लाए हैं, भिंडी लाए हैं, टमाटर और हरी मिर्च है। तो एक दिन पालक बन जाएगी, एक दिन लौकी दो दिन बनाऊँगी, काफ़ी बड़ी है, एक दिन भिंडी बन जाएगी, एक दिन का फास्ट और एक दिन कुछ दाल छोले राजमा कुछ देख लेंगे, बना लेंगे। मतलब अब इसी से ही चलने वाला है पूरा वीक। तो जब भी आप सब्जियाँ लाते हो संडे को स्टोर कीजिए, धोइए उनको अच्छे से, उसके बाद उसको पंखे की हवा में सुखा लीजिए और उसके बाद फ्रिज में स्टोर कीजिए। सुबह धोने का झंझट ख़त्म और चीज़ें सेपरेट करके रखेंगे, अच्छे से क्लीन रहेंगी, झटपट हम उसको बना लेंगे। तो यहाँ मैंने पंखे के नीचे उनको सूखने के लिए रख दिया है। अब मैं आ गई हूँ किचन में और मैं यहाँ पे अपनी चटनी की प्रिपरेशंस कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने मिक्सी में दो हरी मिर्च डाली है क्योंकि चीकू भी ये चटनी खाता है और ये ना बहुत तीखी अच्छी नहीं लगती। साथ में मैं इसके अंदर डाल रही हूँ अदरक का पाउडर। और ये अदरक का पाउडर मैं जब सर्दियों में अदरक थोड़ी सस्ती हो जाती है उस टाइम उसको काट के सुखा लेती हूँ फिर पीस लेती हूँ और ये मेरी पूरी गर्मी चलती है क्योंकि कूटने का ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग लगता है, मैं इसमें से डाल लेती हूँ तुरंत। तो ये एक छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनसे कि हमारा टाइम काफ़ी सेव हो जाता है। तो यहाँ पे मैं इनको पीस लूँगी और इसके अंदर मैंने कम से कम डेढ़ गिलास के लगभग पानी डाला था और इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल स्मूथ होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक बार पीस लिया है, अब जो बचे हुए थे उनको पीस लूँगी मैं। और नारियल की चटनी अगर आपके पास बनी रखी है तो आपको अगर इडली वगैरह खाने का शौक़ है तो झट से आप इडली बनाइए, उत्तपम बनाइए, डोसा बनाइए और उसके साथ आपको ब्रेकफास्ट करना बहुत इजी हो जाता है कि ब्रेकफास्ट बनाना बहुत इजी हो जाता है। तो यहाँ पे अब मेरी जो पालक है वो थोड़ी ठंडी हो चुकी है, बहुत ज़्यादा तो नहीं, बट अब मैं इसे ऐसे ही पीस लूँगी, इतना टाइम नहीं कि मैं इसको अब बिल्कुल चिल्ड आउट करूँ। तो यहाँ पे मैंने पालक को डाल लिया है। तो पालक मेरी पिस गई और आप कलर देख सकते हैं, एकदम ग्रीन कलर है। तो इतने में मेरे फ़्लिपकार्ट से मेरा ग्रोसरी का सामान आ चुका था। जैसे ही मतलब थोड़ा बहुत कम होता है तो मैं एडवांस में मतलब मंगवा लेती हूँ। तो थोड़ा सा आ गया था मेरा सामान। तो यहाँ पे मैंने इसी कंटेनर के अंदर ही पालक को रख दिया कि सुबह ही वॉश हो जाएगा। अब इसको निकालती किसी और में डालती, इसे वॉश करती, सुबह उसे वॉश करती, तो इसके ऊपर लिड तो है ही, तो मैंने इसको ही डाल दिया है। और यहाँ पे मैं लगा रही हूँ तड़का, जिसे मैंने ले लिया है राई और दाल, कड़ी पत्ता और सूखी लाल मिर्च। तो इनको मैं डाल दूँगी जैसे ही तेल गर्म होगा। और यहाँ पे ये एकदम मतलब थोड़ा सा चटकेंगे, उसके बाद तुरंत ही हमने जो मूंगफली का, चने का और नारियल का जो बैटर बना के रखा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। और जितना हमने बैटर डाला है ना, लगभग उतना ही हम इसके अंदर पानी डालेंगे, क्योंकि जब मूँगफली और ये चने जब कुक होते हैं तो थोड़े और थिक हो जाते हैं। तो नमक पहले नहीं डाला था, नमक अभी डालना है। कोई एक्स्ट्रा मसाले नहीं डालने हैं, बस लिमिटेड सी चीज़ है और आपकी एकदम बहुत ही टेस्टी चटनी बन के रेडी हो जाएगी, जिसको आप 10-12 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो इसके अंदर बस एक बार फुल गैस पे एक से दो उबाल आ जाए और हमारी चटनी जो है बनकर रेडी हो चुकी है। तो यहाँ देखिए इसमें उबाल आ चुका है और अब मैं गैस को कर दूँगी ऑफ़। और उसके बाद जो मैंने फ़्लिपकार्ट से सामान मंगवाया था, मैंने तीन चार तो सॉस के पैकेट ही मंगवाए थे, तो उन सबको जो है मैं फ्रिज में रख दूँगी और जो ख़त्म हो चुके हैं सॉस के कंटेनर उनको मैं निकाल दूँगी फ्रिज से। वैसे मैं मंथली जो है फ्रिज की डीप क्लीनिंग करती हूँ, बट वीकली मैं उसको सिर्फ अरेंज करती हूँ कि चीज़ें अरेंज हो जाएँ, जो ख़त्म हो चुकी हैं वो बाहर आ जाएँ, या काफ़ी दिन से कोई सब्ज़ी बनी हुई रखी है, नहीं ध्यान गया है तो उसको मैं निकाल देती हूँ। तो यहाँ पे सब्जियाँ सूख गई हैं, उनको भी रख दिया है। मिर्च को एक अलग से कंटेनर में मैं डाल के रखूँगी, पर उनमें पानी नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, तो आपकी मिर्च बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी। तो यहाँ पे मैंने सारी सब्जियाँ जो है अपने फ्रिज में रख दी हैं। जो चीज़ मुझे अभी यूज़ में लेनी है उनको मैंने बाहर निकाल दिया है और थोड़ा सा अपने फ्रिज को अरेंज कर दिया है सुबह के अकॉर्डिंग कि जो सुबह चीज़ें चाहिए वो आगे रख दी हैं। उसके बाद जो मैंने ड्राई सामान था वो निकाला है, सॉरी वो रखा है मैंने इस टब के अंदर, क्योंकि मैं एक्सेस सामान रखती हूँ आगे से आगे ताकि ख़त्म ना हो, मुझे प्रॉब्लम ना हो। ख़त्म होगा तो मुझे ही दिक्कत होती है। तो मैं जैसे ही कोई ऑफ़र आता है फ़्लिपकार्ट पे, जियो मार्ट पे, तो मैं सामान जो है रिफ़िल करती रहती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं काले चने, जिनको मैं सुबह बनाने वाली हूँ पालक के साथ। तो कुकर में मुझे इसको बॉईल करना है, जो भी बॉईल करने की चीज़ होती है जिसमें बॉईल करने है मैं उसी में ही धो के अच्छे से और डाल देती हूँ, ताकि सुबह मैं उठूँ, इसको खोलूँ, इसमें हल्दी नमक डालूँ, इसको बॉईल होने रख दूँ, तो टाइम बचता है। उसके बाद चटनी को भी मैंने निकाल लिया है, डब्बे में डाल लिया, उसके बाद फ्रिज में रख दूँगी। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है ये मेरी तरफ से, जो मुझे बहुत इरिटेट करती है कि जब वीक के बीच में मसालदानी से मसाले ख़त्म होते हैं और फिर मुझे बड़े डब्बे से निकालने होते हैं, तो वो चीज़ मुझे बहुत इरिटेट करती है। तो संडे को मैं अपनी मसालदानी को रिफ़िल करती हूँ, जो भी चीज़ उसके अंदर ख़त्म होती है। नमक तो मुझे बीच में भी रिफ़िल करना पड़ता है, पर और चीज़ें नहीं करनी पड़ती। तो ये आप भी करके रखिए, इससे भी टाइम बचता है काफ़ी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना, सुबह हम कुकिंग कर रहे हैं, चीज़ें ख़त्म हो गई, फिर निकालो डब्बा, उसको पोंछो, फिर उसको उसके जगह पे रखो। यहाँ पे मैंने घी को भी रिफ़िल कर दिया, पर ये पूरे वीक नहीं चलेगा, बीच में एक दिन और इसको रिफ़िल करना पड़ेगा। सुबह की ड्रिंक रेडी कर दी है, सौंफ वाटर, सौंफ भिगो दी है, सब्जा सीड्स भिगो दिए हैं। सुबह इसी पतीले में गर्म करूँगी और पी लूँगी। उसके बाद अब मैं आ गई हूँ कपड़ों पे प्रेस करने के लिए। किचन के मेरे सारे काम, सारे प्रिपरेशन डन हो चुकी हैं और यहाँ पे मैं कर लूँगी प्रेस। कपड़े मैंने कल मॉर्निंग में धोए थे सैटरडे को, तो वो जो सूख गए थे वो मैंने शाम को उनको प्रेस कर देती, पर कुछ कपड़े नहीं सूखे थे, वो सूखने डाल दिए थे। कुछ सुबह भी धोए थे क्योंकि वैसे मैं सैटरडे की नाइट को धोती हूँ, बट कल मॉर्निंग में धोए थे तो मेरे स्कूल में पहन के गई थी वो, रात को चेंज किए वो, चीकू के दो जोड़ी हो गए थे, मेरे हस्बैंड के दो जोड़ी थे। मैंने कभी नहीं रखने का कोई फ़ायदा नहीं, सुबह मैंने मशीन को वॉश नहीं करके गई थी तो उसी में मैंने सुबह धो लिए हैं। तो सारे कपड़े सूख चुके हैं, अब मैं इनको कर लूँगी आयरन। मैंने कई लोगों को देखा है कि कपड़ों को बिना आयरन करके ही प्रेस करके अलमारी में रख देते हैं या फिर उनको ऐसे ही टांग देते हैं। तो टांगना मुझे अच्छा नहीं लगता। मुझे लगता है कि मेरा घर ऑलवेज़ गेस्ट रेडी होना चाहिए कि हमेशा एकदम टिप टॉप रहे। तो और वैसे तय करूँगी उसमें भी तो टाइम जा रहा है, इससे अच्छा मैं और थोड़ा सा टाइम लगा के प्रेस करके रख दूँ कि पूरे वीक ना ये नहीं हो कि अब कपड़े प्रेस करने हैं, अब कपड़ों के प्रेस नहीं है। नहीं, जो पहनना है निकालो और पहनो, फिर एक वीक के बाद ही प्रेस होगी। तो इस चीज़ में भी बहुत टाइम बचता है। तो यहाँ पे तीन जोड़ी कपड़े प्रेस करने पड़े हैं अगर मैं डेली करूँ तो, और उस चीज़ में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो प्रेस हो चुकी है कपड़ों को, अब मैं रख दूँगी कपड़ों की जगह पर। कुछ चीज़ों के ना कल प्रेस हो गई, जैसे कुर्ते की प्रेस हो गई, दुपट्टा फोल्ड करके रख दिया, सलवार की नहीं हुई, सूखी नहीं थी, तो उन सभी कपड़ों को उन सभी कपड़ों के साथ मैं रख दूँगी, सूट के साथ ही पूरा उसका जो सेट है वो। तो यहाँ पे कपड़े वगैरह मैंने सब लगा दिए हैं अच्छे से अच्छे से लगे रहे ना तो बहुत सुकून मिलता है ना। तो यहाँ पे मैं चीकू को करा रही हूँ होमवर्क, वैसे पवन की ड्यूटी है, वो है नहीं तो इस बार मुझे ही निभानी पड़ रही है। तो यहाँ पे मैंने चीकू को वर्क दे दिया है और मैंने चीकू को बोल दिया है, मैंने कहा आपकी वीडियो बन रही है और सब आपकी वीडियो देखेंगे, आपको काम बहुत सुंदर सुंदर करना है। तो वो सच्ची में इसने बहुत अच्छे से काम किया। तो बीच में मैंने आके एक दो बार उसको चेक कर लिया था कि वो कैसे वर्क कर रहा है। और इस बीच जो चीकू ने चीज़ों को इधर उधर रखा हुआ था, उसके खेलने के खिलौने, उन सबको मैंने रीअरेंज किया है। और जितने अब चीकू काम करेगा इतने मैं पूजा और कर लूँगी। खाना मैं रात को कुछ बना नहीं रही हूँ, पवन जो है अपनी बहन के घर खा के आ रहे हैं और मेरे लिए वो रास्ते से कुछ ले आएंगे, मैंने उनको बोल दिया है। तो यहाँ पे मेरा लास्ट काम रह रहा है कि पूजा करना। आज पूजा में थोड़ा लेट हो गया है वीडियो के चक्कर में। और पूजा के लिए ना प्लीज़ मुझे कोई जज मत करना कि आप। तो चलिए अब इस वीडियो का करते हैं यहीं पर एंड। तो आज का वीडियो बस इतना ही कि हमें संडे को क्या कुछ करना है ताकि हमारा आने वाला हफ्ता जो है बहुत स्मूथ जा सके। तो वो मैंने सब आपको दिखा दिया है जो मैं करती हूँ। तो चलिए इस वीडियो का करते हैं अब यहीं पर एंड। कल मिलेंगे या नेक्स्ट अल्टरनेट डेज़ में हम मिलेंगे आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टाटा। आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। और बेस्ट multitasking tips जो है वो आपको कौन सी लगी है वो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हम ये नहीं करते थे या हम ये करते हैं या हम ये अब से लागू करेंगे, या फिर मेरे अंदर कोई कमी नज़र आई हो तो उसके बारे में बताइएगा। तो चलिए बाय बाय।